Hello everyone, this is jayesh umre and we are going to start 39th lecture on Java programming. इस लेक्चर में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं कुछ जावा MCQs जो कि बेस्ड होंगे प्रीवियस लेक्चर्स पे। कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा, why to practice Java MCQs, जबकि हमको तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना है, जावा को स्टडी करना है। इसका सिंपल सा आंसर है, to improve programming skills Java MCQs की प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। कैंपस प्लेसमेंट के लिए और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन के लिए जावा MCQs प्रैक्टिस करना चाहिए। सो क्वेश्चन हमारे पास है output of the Java code. एक जावा कोड हमको दिया है, साथ ही फोर ऑप्शन हमारे पास में। इन फोर ऑप्शन में से एक ऑप्शन हमारा आंसर है। यदि हम जावा कोड के अंदर देखें, हमको एक क्लास दिखाई दे रही है, उस क्लास का नेम है इनिट डेमो। और इस क्लास के अंदर यदि हम देखें तो हमारे पास मेन मेथड है इस जगह पे। सो, अब इस कोड में हम देखें क्लास के अंदर एक स्टैटिक वेरिएबल बन रहा है। ओके, उस वेरिएबल का नाम है आई, और आई के अंदर जो डेमो नाम की मेथड है उसको कॉल किया गया है। मीन्स कोई डेमो नाम की मेथड इस प्रोग्राम में ज़रूर होगी और ये डेमो नाम की मेथड कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न जरूर कर रही होगी। ओके, अब जैसा कि हमको दिखाई दे रहा है कि आई नाम का वेरिएबल कैसा है, इंटीजर है। That means demo नाम की मेथड डेफिनेटली इंटीजर टाइप की वैल्यू ही रिटर्न कर रही होगी और ये वैल्यू रिटर्न होकर कहाँ पे जाएगी, आई नाम के वेरिएबल के पास। नेक्स्ट यदि देखें, एक प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ पे चलाई गई है, यहाँ पर प्रिंट किया गया है आई की वैल्यू को। ओके, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो आई के अंदर एक्चुअली है क्या, डेमो नाम की मेथड जो भी रिटर्न कर रही है वो आई के अंदर है। तो फर्स्ट हमको डेमो नाम की मेथड को देखना पड़ेगा कहाँ पे, तो डेमो नाम की मेथड इस जगह पे, और जब डेमो नाम की मेथड चलेगी तो डेमो नाम की मेथड क्या प्रिंट करने वाली है, इनसाइड डेमो, और डेमो नाम की मेथड क्या रिटर्न करने वाली है, टेन। डेट मीन्स ये टेन जब डेमो नाम की मेथड रिटर्न करेगी तो किसके अंदर जाएगा, आई के अंदर जाएगा। तो I equal to यहाँ पर कितना होने वाला है, टेन। लेकिन हमको पता है कि जावा कोड हमेशा मेन मेथड से ही स्टार्ट होता है, तो हम इस बार भी जावा कोड को मेन मेथड से ही देखते हैं। यह है मेन मेथड हमारे पास। मेन मेथड के अंदर फर्स्ट लाइन क्या है, system dot out dot print. यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, हेलो टू। तो मेन मेथड यहाँ पर प्रिंट करने वाली है हेलो टू। हमें ये तो पता है कि मेन मेथड से ही कोड हमेशा एग्जीक्यूट होता है, तो इसका मतलब ये है क्या कि मेन मेथड के अंदर जो लाइंस ऑफ कोड दिए हैं वो पहले चले गए और हेलो टू यहाँ पे प्रिंट होगा?
तो ऐसा नहीं है। भले मेन मेथड को जेवीएम पहले कॉल करता है, लेकिन सबसे पहले क्या होता है कि मेन मेथड जिस क्लास के अंदर है उस क्लास के मेंबर्स बनते हैं। तो सबसे ऊपर यदि हम देखें तो आई नाम का वेरिएबल बन रहा है। ओके, तो that means main method start जरूर करेगा कोड को, लेकिन पहले आई नाम का वेरिएबल बनेगा जो कि इनिट डेमो नाम की क्लास का मेंबर है। तो आई नाम का वेरिएबल जब बनेगा तो ये क्या करेगा, डेमो नाम की मेथड को कॉल करेगा। तो डेट मीन्स इस लाइन के प्रिंट होने से पहले जिसमें हेलो टू आ रहा है, डेमो नाम की मेथड चल चुकी होगी। और डेमो नाम की मेथड कैसी, स्टेटिक, डेट मीन्स डेमो को ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है रन होने के लिए। तो डेमो नाम की मेथड जब यहाँ पे चलेगी तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है, inside demo. Means hello to के पहले यहाँ पर प्रिंट होने वाला है इनसाइड डेमो। ये मैंने प्रिंट कर दिया। इनसाइड डेमो प्रिंट होने के बाद डेमो नाम की मेथड क्या रिटर्न कर रही है, टेन। डेट मीन्स जो भी डेमो नाम की मेथड रिटर्न करेगी टेन, वो कहाँ पे जाएगा, आई के पास। तो आई इक्वल्स टू अभी कितना हो गया है, टेन। आई के अंदर आ गई है टेन की वैल्यू। लेकिन अभी आई की वैल्यू प्रिंट नहीं हुई है, सिर्फ आई के अंदर कितना आ चुका है, टेन। अब यदि हम नेक्स्ट देखें, इस आई के बाद नेक्स्ट मेंबर क्या है, system dot out dot print I. Okay, यदि यहाँ पे आई की वैल्यू प्रिंट हो रही है, आई में कितना रखा है टेन, डेट मीन्स यहाँ पर कितना प्रिंट होने वाला है, टेन। अब यदि हम नेक्स्ट देखें तो अब यहाँ पर आ रही है मेन मेथड। तो मेन मेथड के अंदर जो लाइन दी गई है वो हमें क्या दिया है, system dot out dot print hello two. तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है, हेलो टू। सो यदि हम आंसर देखें, inside demo then ten then hello two, so option C से हमारा आउटपुट मैच कर रहा है। That means option C is the correct answer. So हमने क्या देखा कि जब क्लास लोड होती है सबसे पहले जो स्टेटिक वेरिएबल है उनको कॉल किया गया, और जब स्टेटिक वेरिएबल आई को कॉल किया गया तो इसने क्या किया, इनिशियलाइज होने के लिए डेमो नाम की मेथड को कॉल किया गया। डेट मीन्स स्टेटिक वेरिएबल क्या करेगा, डेमो नाम की मेथड को एग्जीक्यूट करेगा। अब इसके बाद क्या हुआ कि जो स्टेटिक ब्लॉक हमको दिया गया है इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट किया गया। देन इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने के बाद मेन मेथड यहाँ पर एग्जीक्यूट हुई है। Now the next question is, एक जावा कोड हमको दिया है और फोर ऑप्शन हमारे पास है। इन फोर ऑप्शन में से एक ऑप्शन हमारा आंसर है। सो यदि हम जावा कोड के अंदर देखें तो हमको एक क्लास दी गई है, उस क्लास का नेम है माई क्लास। साथ ही हमको एक क्लास और दी गई है, उस क्लास का नेम है टेस्ट। मीन्स यहाँ पर इस बार दो क्लास है, this is class one and this one is class two. अब यदि हम देखें मेन मेथड कहाँ पे, ये भी जानना जरूरी है। तो मेन मेथड दी गई है क्लास टेस्ट के अंदर।
अब यदि हम देखें दोनों क्लासेस एक ही पेज पे, मीन्स सेम पेज पे, सेम पेज पे मतलब सेम फोल्डर के अंदर, मीन्स सेम पैकेज के अंदर। हम सभी लोग जानते हैं कि जेवीएम हमेशा किसको ढूंढता है, मेन फंक्शन को, वो मेन फंक्शन से कोड को एग्जीक्यूट करता है। ओके, तो जब पूरा प्रोग्राम लोड होगा तो उस समय क्या होगा, सबसे पहले जो स्टेटिक वेरिएबल दिया है, हमें क्या दिया है, ए, तो ए नाम का वेरिएबल यहाँ पे इनिशियलाइज होगा। तो ए के अंदर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी, ए में ट्वेंटी आ चुका है। अब ए में ट्वेंटी आने के बाद जो स्टेटिक ब्लॉक हमको दिया है, ये स्टेटिक ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। हमको ध्यान रखना है हमेशा, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं कि हमेशा मेन से ही हमको मेन के लाइंस को ही रन नहीं करना है, बल्कि हमें क्या करना है, क्लास के मेंबर्स पे ध्यान देना है। अगर हमको स्टेटिक वेरिएबल दिया है, that means इस वेरिएबल ए को ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है कॉल करने के लिए, क्योंकि कैसा है, स्टेटिक है। सो, इस केस में क्या होगा, सबसे पहले स्टेटिक वेरिएबल लोड होगा, ए को इनिशियलाइज करेंगे हम ट्वेंटी से, ए में आ चुका है ट्वेंटी। अब इसी कोड के अंदर यदि हम देखें, एक स्टेटिक ब्लॉक भी हमको यहाँ पर दिया है, that means ये ब्लॉक इस केस में क्या होगा, अब एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, वन, ए में ट्वेंटी आ चुका है और यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, वन, तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है वन। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मेन मेथड को कॉल करेंगे। तो मेन मेथड क्या है, सॉरी मेन मेथड कहाँ पे है, टेस्ट क्लास के अंदर है। तो मेन मेथड क्या कर रही है, system dot out dot print L N my class dot A. My class means this is the name of class. इस क्लास के अंदर जो ए नाम का वेरिएबल रखा है इसको एक्सेस कर रही है, मीन्स यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, ए, और ए में कितना रखा है, ट्वेंटी, तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है, ट्वेंटी। सो यदि हम यहाँ पे देखें हमारा आउटपुट किससे मैच कर रहा है, ऑप्शन डी से। अब क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर कॉल नाम की क्लास का क्या हुआ, इस क्लास को कॉल ही नहीं किया गया, इस क्लास का यूज हुआ ही नहीं, डेट मीन्स ये क्लास चली ही नहीं। तो हमारे पास आउटपुट क्या आ गया, वन एंड ट्वेंटी। सो इस क्वेश्चन से और प्रीवियस क्वेश्चन से हमने ये देखा कि जब भी आपको कोई वेरिएबल क्लास का मेंबर की बात हो रही है, क्लास का मेंबर स्टेटिक टाइप का दिखे वेरिएबल, इसको आपको पहले एग्जीक्यूट करना है। मेन मेथड के अंदर क्या कोड लिखा है वो बाद में एग्जीक्यूट होगा, पहले जो वेरिएबल है ये एग्जीक्यूट होगा, देन जो भी स्टेटिक ब्लॉक आपको दिखाई दे रहा है इसको हमको एग्जीक्यूट करना है। मेथड यहाँ पे कॉल नहीं होगी, मेथड कॉल क्यों नहीं, भले मेथड स्टेटिक है पर मेथड ऑटोमेटिकली कॉल नहीं होगी, क्योंकि एक मेथड को कॉल करने के लिए दूसरे मेथड की ज़रूरत पड़ती है, ठीक, या फिर इसको हम कुछ ना कुछ तो इनिशिएट करना पड़ता है कॉल करने के लिए। जब तक कि हम इस मेथड को कॉल करेंगे नहीं, ये मेथड कॉल नहीं होगी, भले ये क्या है, स्टेटिक है। तो हमको ध्यान रखना है कि जब भी स्टेटिक वेरिएबल दिया है इसको पहले एग्जीक्यूट करो, देन स्टेटिक ब्लॉक को एग्जीक्यूट करो, उसके बाद हमें क्या करना है, मेन मेथड को रन करना है।
Now the next question is, Java code हमको दिया है और फोर ऑप्शन हमारे पास है। इन फोर ऑप्शन में से एक ऑप्शन हमारा आंसर है। सो यदि हम देखें, हमें क्लास दी गई है, उस क्लास का नेम है ए, और साथ ही हमको क्लास ए के अंदर एक मेन मेथड भी दी गई है। सो यदि हम लोग देखें, सबसे पहले क्या होगा, जेवीएम मेन मेथड को सर्च करेगा कोड को एग्जीक्यूट करने के लिए। लेकिन हमने इससे पहले हम जब हमने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की, हमने क्या देखा कि जब भी स्टेटिक वेरिएबल आए या स्टेटिक ब्लॉक आए तो उनको पहले प्रेफरेंस दी जाए एग्जीक्यूट होने के लिए। सो यदि हम लोग यहाँ पर देखें, सो इस कोड के अंदर जैसे ही क्लास ए बनी, ओके, मेन मेथड तो यहाँ पे कॉल होगी, एग्जीक्यूट होगी जेवीएम के थ्रू, लेकिन स्टेटिक ब्लॉक यहाँ पर दिया है तो हमको इस स्टेटिक ब्लॉक को पहले एग्जीक्यूट करना है। स्टेटिक ब्लॉक के अंदर क्या दिया है, system dot out dot print. Print क्या हो रहा है, स्टेटिक, तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है, स्टेटिक। देन स्टेटिक प्रिंट होने के बाद स्टेटिक ब्लॉक के अंदर ही हमको एक और प्रिंट स्टेटमेंट दी गई है जिसके अंदर क्या प्रिंट हो रहा है, ब्लॉक। दैट मीन्स यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, ब्लॉक। ओके, स्टैटिक कोड को हमने प्रिंट कर दिया। अब नेक्स्ट क्या है, मेन मेथड, लेकिन ये मेन मेथड कॉल नहीं होगी जब तक इसको कॉल नहीं करेंगे। दैट मीन्स जो कंट्रोल है मेन फंक्शन के अंदर जाएगा। मेन फंक्शन में क्या हो रहा है, ए नाम की क्लास के लिए स्मॉल ए नाम का ऑब्जेक्ट बनाया, लेकिन यहाँ पर कंस्ट्रक्टर को भी कॉल किया गया है। जब ए नाम के तो कंस्ट्रक्टर क्यों है, क्लास का नेम यहाँ पर क्या है ए, मेथड का नेम यहाँ पर क्या है ए। दैट मीन जब मेथड का नेम क्लास के नेम के जैसा ही हो उससे हम लोग क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टर, और ये ऑटो कॉल होते हैं। तब हम यहाँ पर देखें तो जब हमने यहाँ पे ए नाम के कंस्ट्रक्टर का यूज़ किया, मीन्स मेथड का यूज़ किया, दैट मीन्स ये मेथड एग्जीक्यूट हो जाएगी, ये कंस्ट्रक्टर चल जाएगा। और यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है ए, तो ब्लॉक के बाद यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है ए। सो ऑप्शन बी जो है हमारे आउटपुट से मैच कर रहा है, that means option B is the correct answer. Now the next question here is, एक जावा कोड हमको दिया है, साथ ही फोर ऑप्शन हमारे पास है, इन फोर ऑप्शन में से एक ऑप्शन हमारा आंसर है। यदि हम देखें, हमको एक क्लास दी गई है, उस क्लास का नेम है टेस्ट, साथ ही हमको टेस्ट के अंदर ही मेन मेथड भी दी गई है। हमें पता है कि जेवीएम मेन मेथड को कॉल करता है, लेकिन हमने ये भी प्रीवियस क्वेश्चंस में स्टडी किया है कि यदि हमको स्टेटिक ब्लॉक दिया गया है तो पहले हम किसको एग्जीक्यूट करेंगे, स्टेटिक ब्लॉक को। और जब स्टेटिक ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा तो स्टेटिक के अंदर क्या बताया गया है कि इंटीजर ए के अंदर फाइव को इनिशियलाइज कर देंगे। ओके, ए नाम के वेरिएबल में फाइव आ चुका है।
अब जब मेन मेथड के अंदर देखिए system dot out dot print L N, यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, ए। यदि हम क्विकली देखें तो पहली बार में देख के क्या लगता है कि ए के अंदर फाइव है, तो यहाँ पर प्रिंट फाइव हो जाना चाहिए और ऑप्शन बी यहाँ पर आंसर हो जाना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान दें जो integer a equal to five है, ओके, ये खुद स्टेटिक नहीं है। अगर इस तरह से लिखा होता static integer a equal to five और स्टेटिक ब्लॉक यहाँ पर नहीं होता, उस केस में पक्का यहाँ पर फाइव प्रिंट होता, अगर static integer a equal to five होता तो। बट अगर हम इस केस में देखें तो integer a equal to five static block के अंदर रखा है, तो इसका और स्टेटिक इंटीजर ए का मीनिंग अलग अलग है। That means जो ए है इसको मेन मेथड एक्सेस नहीं कर पाएगी, मेन मेथड ए को फाइंड आउट नहीं कर पाएगी। अगर मेन मेथड ने ए को फाइंड आउट नहीं किया तो हमें क्या मिलेगा, कंपाइल एरर। सो इस क्वेश्चन में हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि भले ही ब्लॉक स्टेटिक है लेकिन स्टेटिक ब्लॉक के अंदर रखे वेरिएबल्स को मेन मेथड एक्सेस नहीं कर सकती, मेन मेथड के लिए वेरिएबल नॉट फाउंड है। Now the next question is, एक जावा कोड हमको दिया है और फोर ऑप्शन हमारे पास है। इन फोर ऑप्शंस में से एक ऑप्शन हमारा आंसर है। यदि हम जावा कोड के अंदर देखें तो क्लास दी है टेस्ट नाम की, साथ ही एक मेथड है मेन नाम की। हमें पता है कि एग्जीक्यूशन हमसे जेवीएम कहाँ से स्टार्ट करता है, मेन मेथड से। लेकिन इस क्लास के अंदर एक वेरिएबल है स्टेटिक टाइप का, जिसका टाइप क्या है, इंटीजर। That means सबसे पहले हमें पता है कि स्टेटिक वेरिएबल यहाँ पे कॉल होगा। एक वेरिएबल बन रहा है यहाँ पे, उस वेरिएबल का नाम क्या है, ए। और ये ए कैसा है, स्टेटिक है। मीन्स इस ए को एक्सेस करने के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है, बिकॉज ए कैसा है, स्टेटिक। अब मेन मेथड के अंदर यदि हम देखें सबसे पहले कौन सी लाइन एग्जीक्यूट हो रही है, system dot out dot print, और प्रिंट में वन प्रिंट होगा, तो यहाँ पर हमने वन को प्रिंट कर दिया। अब इस लाइन के बाद नेक्स्ट लाइन क्या कर रही है, कॉल नाम की मेथड को एग्जीक्यूट कर रही है, और पैरामीटर में कितना पास किया है, वन। तो कंट्रोल जाएगा कॉल नाम की मेथड के पास, और ये जो वन है पैरामीटर में जो पास किया है इस ए के पास जाएगा। मीन्स एक ए नाम का वेरिएबल कॉल नाम की मेथड में भी बन रहा है। ए इक्वल टू कितना हो गया अभी, वन, ए में आ चुका है वन। जब कंट्रोल कॉल नाम की मेथड के पास गया, that means call नाम की मेथड चलेगी, और कॉल नाम की मेथड के अंदर फर्स्ट लाइन क्या है, ए इक्वल टू टेन। तो जिस ए इक्वल टू वन था अभी, अब वन की वैल्यू चेंज होकर कितनी हो जाएगी, ए की वैल्यू टेन हो जाएगी। अब ए की वैल्यू टेन होने के बाद नेक्स्ट लाइन क्या है, system dot out dot print. यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, टू, तो यहाँ पर प्रिंट हो गया टू। देन यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, प्लस ए, ए में कितना रखा है, टेन, तो यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, टेन।
दैट मीन्स आउटपुट में क्या आएगा, 1 2 10। So option C is the, sorry option B is the correct answer, 1 2 10। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जब ए नाम का वेरिएबल यहाँ पर था और ए नाम का वेरिएबल यहाँ पर भी था, तो जो प्रिंट करना है तो ये वाला वेरिएबल क्यों प्रिंट हुआ, ये वाला वेरिएबल क्यों नहीं प्रिंट हुआ जो क्लास में रखा गया था। तो यहाँ पर बात आती है स्कोप की। लोकल वेरिएबल को पहले प्रिंट किया जाता है। अगर मैं ए को देखूँ तो ये वाला ए क्या है, लोकल है, दैट मीन्स ये वाला ए पहले प्रिंट हुआ। अगर ये वाला ए नहीं होता उस केस में ये वाला ए प्रिंट होता। इसको बोलते हैं स्कोप ऑफ वेरिएबल, कि किस वेरिएबल को पहले प्रिंट करना है। सो नाउ नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करने वाले हैं स्कैनर क्लास के बारे में। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। Thank you, thank you for watching.